नमस्कार दोस्तों टेक्निकाल गुरुजुम आपका स्वागत है सुस्क्राइब मैं चैनल एंड प्रेस दबाई लाइकन फॉर दा लेटेस्ट आपडेट आज का टॉपिक है वेक्यूम सर्कृट ब्रेकर जिसमें मोटर और ट्रास्परवर दोनों कॉंट्रल होता है और यह 6 इसका फिडबेक है कमांड है यह इसके थ्रू ही जाता है और यह देख रहे हैं उसका बगल में लगा हुआ है वह उसका स्वीचिंग डिवाइस है कि देखें जो यह लगा हुआ है यह इसका स्वीचिंग है जब हम लोगा ब्रेकर अपरेट होता है तो यह स्वीच होता है और ये जो देख रहे हैं anti pumping relay का काम है एक बार breaker close command ले लिए तो दूसरे बार नहीं लेगा और ये हो गया हमलोग का closing spring और ये उसका mechanism और यह एक्स्टा प्रोटेक्शन के लिए जब भी बाहर से फॉल्ड करेंट आता है तब रिले इसको ट्रिपिंग कोमेंट देता है और यह ब्रेकर का मानुआल ओन और स्वीज इसे नोर्माली अपरेशन करना नहीं चाहिए और यह श्रींग चार्ज डिस्चर्ज का इंडिक और यह जो देख रहे हैं काउंटर है ब्रेकर जितने बार अपरेट हाता है यह जो लगा हुआ है यह लिमिट्स विजए को स्प्रिंग चार्ज है कि ने उसका फिडवेग हम लोग को उपर तक देता है डिसे डिसे या जो यह जो है एक मोटर लगा हुआ है डिसी के मोटर ह अऩर यह हम लोग का स्प्रिंग चार्ज के लिए ह्ल्प करता है इस कैसे गाम कता है डिटेल्स में आपको एंड में बता दिया हुआ देख लिजिए गया है यह जो नीचे आप देख रहे हैं है यह हम लोग का 32 फॉयंट में मेल फिमल कॉंटाक्ट है और यह 64 पॉयंट में एब सब्सक्राइब इसका काम चुल रहा है वहां तक जाता है अब ऐसीम इसका काम चल रहा है babम चुछ जा देन आगा और नीता का जिए । और यह होगी हम लोग का breaker का control panel, breaker का control panel वो जो cable देखे थे आप आके सिदा यहां पे लगा हुआ और यहां से हम लोग का जितना भी relay है, fuses है, जो भी control है, सब यहां से होता है, यहां से हम लोग DCS के supply देते हैं, DCS के तुरू मोनिटरिंग करते हैं, और command भी देते हैं और यहां मानवाली हम लोग TNC के तुरू भी कर सकते हैं, और यह जो देख रहे हैं, यह ब्रेकर का back side है, ब्रेकर का back side में छेट और jaw contact है, उसमें से 3 in है और 3 out है, और white color का जो देख रहे हैं वो vacuum cylinder है, जो हम लोग का close और open के time में जो हम लोग का conductor में आर्क होता है, उसको observe कर लेता है, और यह जो नीचे spring जैसा दीख रहे हैं, यह conductor है, जो close और open के time में काम करता है, और सामने का पूरा mechanism में इसी के लिए लगा हुआ है, और यह नीचे वाला जो देख रहे हैं, आर्थ ट्रिप है, आर्थ ट्रिप से सिधा के यहां लगता है, आर्यम 630 relay यह मोटर प differential बताता है, और यह IRD 670, बहुत तरहा का fault current बताता है, जैसे मान लिजे कुछ example दे रहा है, over current, earth fault, master trip, sensitive earth fault, off trim trip, traffic fault trip, emergency push bottom, traffic fault, alarm, boss dead, synchronized ok, line, under voltage trip, from 33, last CB trip, differential fault, यह सो बहुत तरहा का देता है, आप उसका PDF डाउनलोड मेरके भी देख सकते हैं, जितना भी ABP का relay देख रहे हैं, सब PCM 600 के तुरू प्रोग्राम होता है, और यह जो देख रहे हैं, IRD 630, LTE panel का protection के लिए उज़ोता है, LTE panel में कुछ भी fault आता है, earth fault over current, short circuit, कुछ भी आता है, यह sense करता है, और यह जो देख रहे हैं, आप यह ट्रांस्पोरर और फीडर एक है, उसमें क्य सब लगा हुआ है, डीटेल्स में आपके बता देता हूं, देखिए, यह जाब देख रहे हैं, 49.2 यह हम लोग का power plant का frequency है, जो constant frequency आ रहा है, और यह हम लोग का multi function meter, इसमें current बताता है, voltage बताता है, बहुत कुछ है multi function काम है, और यह है local remote switch, उसके वगल में है, यह TNC, trip and close, manual trip and close switch है, और यह analog meter, volt meter, arameter, और यह 87 relay, जिसका हम मास्टर टीब relay भी बोलते है, मास्टर टीब relay कुछ भी trip होता है, तो इसके तुरूँ trip होता है, और यह हो गया हम लोग का WTI, OTI, PRB, बोकल्स उसका alarm और trip, और यह जो देख रहे हैं, supervision relay है, और यह हो गया motor feeder, मोटर feeder में हम लोग का indication lamp लगा हुआ है, REM 630 लगा हुआ है, supervision relay लगा हुआ है, और हम लोग का master tip relay है, उसका TNC है, local remote switch है, multi function meter है, यह सब कुछ लगा हुआ है, एक feeder में, उसे transformer के हिसाब से मोटर में बहुत कम protection यूज़ हुआ है, खली REM 630 यह सब कुछ कॉंट्र करता है, का निजिम कैसे काम करता है, यह जो रेड वाला spring है, वो spring charge के लिए है, और जो green वाला है, वो breaker close के लिए है, इसमें देखिए, जोठो कोईल यूज़ हुआ है, ट्रिपिंग कोईल, एक क्लोजिंग कोईल, और एक universal motor है, जब खली only spring charge वाला spring को tension में लेता है, ब्रेकर क्लोज का कमांड देंगे, तब यह काम करेगा, देखिए, यह रेले को हम बेकर क्लोज का कमांड दे दिए, तो वो close हो गया, और जो spring charge वाला spring है, वो release हो गया, उसके बाद फिर universal motor चालू हो जाएगा, देखिए, कैसे हो रहा है, देखिए, जब close हो गया, तब यह release हो गया, तो फि अब tripping coil कैसे काम करता है, उसको देखते हैं, tripping coil कैसे काम करता है, जब भी बाहर से किसी तरह का fault current आया, art fault हो या source circuit हो, कुछ भी fault current आया, तो वो release को देता है, release क्या करता है, command देता है, tripping का, tripping command जब देता है, तब trip क्या करता है, breaker को बंद कर देता है, बंद करने से क्या होता है, हम लोग बोलते है, breaker बंद हो गया, तो trip हो गया, फिर हम लोग देखते हैं, किस कारण से trip होगा, क्या होगा, उसको find out करता है, और उसको फिर breaker को चलू क कर देते हैं अगर वीडियो अच्छा लगा होगा तो कमेंट और लाइक कर दीजेगा धन्यवाद